नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप चाहते हैं कि उम्र ज़्यादा होने के बाद भी आप फिट रहें, एक्टिव रहें, तो आपके लिए डाइट प्लान, जी हाँ, आपके लिए डाइट प्लान जो है ये बेहद खास रहने वाला है। युवा से ही अगर आप अपना लेते हैं, कम उम्र से ही अपना लेंगे तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। और ख़ास करके अपने घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं उनको तो ज़रूर बताइए और फॉलो करने के लिए कहिए। 50 प्लस वाले जो लोग हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है। खास करके जो महिलाएं हैं अक्सर अपनी सेहत के लिए लेकर के लापरवाह हो जाती हैं 50 के बाद। इस उम्र में पहुंचने के बाद अनुचित खान पान उनके स्वास्थ्य पर बुरा असर डालता है और उन्हें कई बीमारियों का शिकार बना लेता है। आप अगर ऐसी गलती करेंगे तो मुश्किलें होंगी और मुश्किलें सिर्फ उनको नहीं होंगी, यानी कि हमारे घर में कोई बड़े हैं उनको नहीं होगी, अब वो परेशान होंगे तो हम जितने बच्चे हैं घर में वो सबको परेशानी होगी। तो इस वजह से हमारा भी दायित्व है कि उनके लिए डाइट प्लान रेडी कर लें। इस वजह से महिलाओं को अपने खान पान को लेकर के काफ़ी सजग रहना चाहिए। बहरहाल 50 की उम्र में पहुंच चुकी माताओं बहनों के लिए हम आज खास डाइट प्लान बता रहे हैं जो कि उनको हमेशा एक्टिव रखेगा। आप कम उम्र के हैं तब भी फॉलो कर सकते हैं, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, बल्कि ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। और ख़ास करके अपने घर में ज़रूर बताइए जो बड़े लोग हैं, यानी कि माताएँ हैं खास करके उनको, कि आपको ये फॉलो करना चाहिए ताकि आप स्वस्थ रहें तो हम लोग भी खुशी से अपने कम से कम समय को एंजॉय कर सकें। नहीं तो परेशान रहेंगे तो मन उन्हीं में लगा रहेगा। अक्सर देखा गया है कि 50 प्लस की उम्र जब हो जाती है तो ये उम्र आते आते माताएं बहनें खुद का ख्याल रखना भूल ही जाती हैं। बच्चों और परिवार में वे इस कदर व्यस्त हो जाती हैं, अब वो नहीं होती तो सोचिए हमारी ज़िंदगी कैसी होती है। हमारी ज़िंदगी तो आसान हो जाती है हम बच्चों की, लेकिन माताओं की ज़िंदगी जो होती है वो थोड़ी सी परेशान हो जाती है। और अगर ध्यान नहीं रखेंगे हम बच्चे उनका तो समझिए कि हमें उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा, केवल उनको नहीं हमें भी भुगतना पड़ेगा। तो ये हमारा दायित्व है कि हम भी उनका ख्याल रखें, उनकी डाइट का ख्याल रखें। कई बार तो माताएँ बहनें घरेलू कामकाज के चलते घंटों भूखी रह जाती हैं। देखा होगा आपने कि सबके लिए काम कर रही हैं, खाना बना रही हैं, खुद ही नहीं खाती हैं। तो अनुचित खान पान का पूरा असर आपके स्वास्थ्य पर, शरीर पर पड़ता है। वहीं पर महिलाओं को ज़िंदगी की कई स्टेज से भी गुजरना पड़ता है, जैसे कि मासिक धर्म, गर्भावस्था, मोनोपाज, ये सभी समस्याएं जो हैं वो माताओं बहनों के साथ ही होता है। कोई पुरुष को देखा है आपने कभी कि मासिक धर्म होगा, गर्भवती होंगे या मोनोपाज होगा? नहीं होगा। ये माताओं बहनों को होता है और इस वजह से उनका शरीर जो है ज़्यादा सेंसिटिव होता है। इनसे उनके शरीर और मानसिक स्वास्थ्य पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है। ऐसे में इस स्थिति से निपटने के लिए 50 साल की उम्र की माताओं बहनों को भी अपने स्वास्थ्य का खास रूप से ख्याल रखना चाहिए। उनको भी ज़रूर बताइए, ये वीडियो दिखाइए, आपके घर में बड़े हैं तो, ताकि वो समझें और इस बात का ख्याल रखें।
इस उम्र के बाद महिलाओं को अपनी डाइट पर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य से ज़रा सी भी अगर लापरवाही करेंगे और ख़ास करके इस उम्र में तो कई बीमारियों के शिकार हो जाएंगे, क्योंकि अब शरीर की क्षमता वो नहीं रहती है। जब नई बाइक खरीद के लाते हैं ना तो उसको चाहे आप रेस में लगा लीजिए, लेकिन कभी पुरानी बाइक से रेस लगाइएगा तो देखिएगा क्या होगा, पता चलेगा बीच में चक्का कहीं और गया, गियर कहीं और गया और आप कहीं और गिरेंगे। तो इसीलिए आपको विशेष रूप से ख्याल रखने की ज़रूरत है। ऐसे में 50 प्लस क्लब में शामिल हो चुके हैं अगर आप, तो आपको सेहत का बहुत ख्याल रखना है। तो आपके लिए डाइट प्लान क्या होगा? 50 प्लस की उम्र में पहुंच चुकी माताओं बहनों को फ्लेक्सीटेरियन डाइट को फॉलो करना चाहिए। इसे हाफ वेज डाइट भी कहा जा सकता है। दरअसल इस आहार में साग सब्जियां विशेष तौर पर शामिल की जाती हैं। इसके साथ ही इस डाइट में कभी-कभार आपको अलग चीज़ें भी खाने के लिए सजेस्ट किया जाता है। तो आपको हम बेसिकली इस चैनल के माध्यम से आपने देखा होगा कि हम ज़्यादातर वेजिटेरियन चीज़ों को ही आपको बताते हैं, क्योंकि इससे ही स्वस्थ रहने का हम तरीका बताते हैं, जिससे कि किसी भी जीव की हिंसा का कारण बन सके हम, वो हो ही ना और हम स्वस्थ रह सके। क्योंकि प्रकृति में इतनी सारी चीज़ें हैं, हम क्यों किसी जीव का हत्या करें, हम ऐसे भी फिट रह सकते हैं। इस आहार को बेहतर माना जाता है और हम सभी फिट रहेंगे और कोई दिक्कत भी नहीं होगी। 50 प्लस की उम्र में पहुंच चुकी माताओं बहनों को सबसे पहले तो आयरन की कमी होती है और ओमेगा फैटी एसिड्स की कमी होती है। तो आयरन के लिए क्या चाहिए और फैटी एसिड के लिए क्या चाहिए, ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए, वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। इस डाइट में कैल्शियम की मात्रा भी प्रचुर मात्रा में होना जरूरी है आपके लिए। वजन घटाने के साथ ही शुगर लेवल को कंट्रोल करना और हार्ट की हेल्थ को अच्छा रखना भी बहुत ज़रूरी है। तो डैश डाइट क्या है सबसे पहले ये समझ लीजिए, फिर आपको बताएंगे मेडिटेरियन डाइट के संबंध में। जहां तक डैश डाइट की बात है तो इसमें साबुत अनाज होता है और साबुत अनाज के साथ साथ आप ताज़े फलों को भी सेवन कीजिए और आप सब्जियां जितनी भी हैं, जैसे कि जो हरी सब्जियां हैं खास करके, उनका सेवन जरूर कीजिए। इस डाइट में काफ़ी कम मात्रा में शुगर और नमक खाया जाता है। ध्यान रखिएगा कि डायबिटीज़ के मरीजों के लिए इस डाइट को काफ़ी अच्छा और सुरक्षित माना जाता है। इस आहार में इंसुलिन प्रतिरोध को कम करने की भी क्षमता होती है। अगर मैं आपको एक साधारण लैंग्वेज में डाइट बताऊं तो मुझे लगता है ज़्यादा अच्छा होगा। ये मेडिटेरियन डाइट या फिर किसी अन्य डाइट को बताने की ज़रूरत के बजाय हम आपको बताते हैं क्या। बेसिकली आप ध्यान रखें कि आपको हर सुबह जगने के बाद कोशिश करनी है कि एक सेब खाना है। एक सेब हर रोज़ सुबह जगने के बाद ज़रूर खाइए। इसके बाद समय पर आप जितना भी ब्रेकफास्ट लेते हैं, लेकिन समय पे ज़रूर लीजिए, एक समय निश्चित कीजिए। सुबह जगने के दो घंटे के अंदर में ब्रेकफास्ट कर लेना चाहिए। इस बात को जो लोग भी ध्यान रखेंगे, चाहे महिला हो या पुरुष, वो हमेशा ही स्वस्थ रहेंगे। तो इस बात को आप जहन में बैठा लीजिए, कितने भी बिजी हों, आप खाना ज़रूर खा लीजिए समय पर, ये ध्यान रखिएगा। अब एक बात और, अलसी का सेवन ज़रूर करना है हमें, थोड़ी सी ही मात्रा में अलसी का सेवन हो लेकिन करना ज़रूर है। क्यों? क्योंकि अगर हम किसी भी प्रकार का मांसाहार सेवन नहीं करते हैं तो अलसी बहुत ज़रूरी चीज़ है। क्यों? क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है और ये बहुत ज़रूरी है हमारी बॉडी के लिए। तो खास करके जितने भी वेजिटेरियन लोग हैं उनको तो डेफिनेटली सेवन करना चाहिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाने के लिए ही नहीं, अन्य फ़ायदों के लिए भी अलसी का। अलसी का सेवन आप हर रोज़ 10 ग्राम से 20 ग्राम के मात्रा में करेंगे तब भी अच्छा होगा। आप चाहें तो इसका लड्डू बना सकते हैं और रख सकते हैं, हर रोज़ एक लड्डू छोटा सा खा लिया आपने चॉकलेट की तरह से, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। आप जैसे इस्तेमाल कर सकें, इसको अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, ज़रूर कीजिए। विशेष रूप से इस बात का ध्यान रखिए। और च्यवनप्राश, च्यवनप्राश चाहे आप घर पे बनाइए या फिर आप किसी भी कंपनी का लेकर के आइए, आपको जो अच्छा लगता है आप ज़रूर एक चम्मच च्यवनप्राश खाइए, क्योंकि उसमें अलग-अलग जो बॉडी को एलिमेंट्स चाहिए होते हैं वो सब मिल जाएंगे, आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके बाद क्या ध्यान रखना है, हरी साग सब्जियां और हरे फल सब्जियां ज़रूर सेवन करना है और मोटे अनाज का सेवन कीजिए। आटा को क्या कीजिए, अब तक आप चाहें जैसा भी सेवन करते रहे हों, लेकिन जब घर में बड़े लोग हैं तो कब्ज की शिकायत उनको ना हो, इसलिए बहुत ज़रूरी है। आपके लिए भी फ़ायदेमंद होगा, मैंने कहा ये सभी के लिए फ़ायदेमंद है अगर डाइट फॉलो कर सकें तो। लेकिन चलो बच्चे हैं तो वो कभी-कभी अगर समोसा वगैरह भी ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उनका तो अभी इम्यून अच्छा रहता है, उनका सब सिस्टम जो है नया है, बाइक नई है, आप थोड़ी सी रेस लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है कभी-कभी। लेकिन फिर भी अगर बचा के चलाएंगे तो वो बाइक और अच्छी रहेगी, ज़्यादा समय तक अच्छी रहेगी, तो ये अपने ऊपर हो जाता है। लेकिन जो बड़े हो चुके हैं उनको तो विशेष रूप से हमेशा ही ध्यान रखना चाहिए कि इन चीज़ों से दूरी बना लें और थोड़ा सा आटा जो है वो पांच अनाज को मिला करके बना लें, जैसे कि थोड़ा सा चना डाल दिया उसी में, थोड़ा सा आपने जो बाजरा डाल दिया और उसको आटे के में पिसा लिया आपने, और उस आटे की रोटी खाएंगे आप तो आपका पेट बिल्कुल साफ होगा और आपको बीमारियाँ बहुत कम होंगी। और पानी पर्याप्त मात्रा में ज़रूर पिएं। सुबह जल्दी जगने का हमेशा ही प्रयास करें। उम्र ज़्यादा होने के बाद अक्सर ये कोशिश करें कि सुबह में जल्दी जगें और पहले से भी जगते रहें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। फिर भी कोई अगर मन में डाउट है या सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप लिख सकते हैं कमेंट्स के माध्यम से। हम कोशिश करेंगे कि आने वाले वीडियो में आपके सवालों के जवाब भी दे दें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखा आपने इसलिए दिल से धन्यवाद। फिलहाल ये वीडियो आप सभी देख रहे हैं Ayurvedic Upchar चैनल के माध्यम से।